हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back with another video. तो मैं हूं आपका अपना दोस्त और होस्ट और आप देख रहे हैं Aqui Haddock channel. तो आज की हमारी क्लास नंबर 2 है। तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं इरेज कमांड के ऊपर और सिलेक्शन टूल के ऊपर कि सिलेक्शन किस तरीके से करना है, इरेज टूल को किस तरीके से यूज़ करना है, कितने टाइप के सिलेक्शन है और कौन सा सिलेक्शन कब आपके लिए सूटेबल है, सिचुएशन के हिसाब से सारी कुछ चीज़ें आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो बिना टाइम को चलते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने पीसी की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर मैं समझाने के लिए यहाँ पर मैंने आपको कुछ शेप्स क्रिएट करके रखे हुए हैं। तो आज की जो इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला था इरेज टूल पे और सिलेक्शन टूल के ऊपर, ठीक है। तो जैसे ही अगर आप क्या बोलते हैं, अगर आपको आपकी ड्राइंग में कोई भी पर्टिकुलर पार्ट को सेलेक्ट करना है तो आप क्या करोगे, माउस से उठ वाले पार्ट पे क्लिक करोगे, आपका जो ऑब्जेक्ट है वो सेलेक्ट हो जाएगा। इस वाले पार्ट पे क्लिक करोगे, ये वाला पार्ट भी आपका सेलेक्ट हो गया। अगर आपको डिलीट करना है, सिंपली डिलीट के बटन पर क्लिक किए, वो आपका ऑब्जेक्ट वहाँ पर डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको सिलेक्शन बहुत फास्ट तरीके से करना है, यानी अगर आपने बहुत सारी ड्राइंग्स डिज़ाइन वगैरह क्रिएट किए, अगर आप एक एक पार्ट को पर्टिकुलर डिलीट करने जाओगे तो आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अब आप ऐसे क्लिक करोगे, ऐसे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको क्या, यहाँ पर आपका टाइम कंज्यूम होगा। तो आपको चीज़ें यहाँ पर फास्ट करनी है, तो आप कैसे करोगे, ठीक है। अगर आप आपके माउस की जो लेफ्ट साइड वाली बटन पर आप क्लिक करोगे, अगर आप लेफ्ट साइड की बटन पर क्लिक करोगे, उसको लेफ्ट डायरेक्शन से लेकर राइट डायरेक्शन की तरफ मूव करोगे तो यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर का विंडो देखने को मिलेगा। सिमिलर चीज़ अगर आप राइट के डायरेक्शन में जाओगे, राइट डायरेक्शन में जाने के बाद अगर आपके लेफ्ट वाले माउस के बटन को क्लिक करके ड्रैग करोगे तो यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का विंडो देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर इसने दो विंडो क्यों दिए डिफरेंट डिफरेंट कलर के, दोनों विंडो का अलग अलग पर्पज़ है। जैसे आप मान लीजिए अगर मैं यहाँ पर ग्रीन वाला विंडो एक्टिवेट करता हूँ तो ग्रीन विंडो आ गया। जैसे ही मैं इस ग्रीन विंडो पे मेरा ड्रैग करके उसको आगे लेता हूँ तो जैसे ही वो ऑब्जेक्ट के पास आके टच होता है तो आपका जो वहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाता है। जैसे अगर मैं इस वाले पार्ट को भी यहाँ पर लेके आऊँ तो जैसे ही मेरा जो ग्रीन विंडो है वो धीरे धीरे आगे आएगा, आगे आने के बाद जैसे ही वो उसके सरकमफ्रेंस पे टच होगा तो ऑटोमेटिकली आपको जो पार्ट है वहाँ पर वो सेलेक्ट हो जाएगा। और ब्लू विंडो का क्या पर्पस है, जैसे आप ब्लू विंडो एक्टिवेट करोगे तो आप उसको जैसे ही ड्रैग करोगे तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो यहाँ पर आपको कोई सिलेक्शन देखने को नहीं मिल रहा, ठीक है ना। आपको यहाँ पर मैं थोड़ा एग्जांपल और जूम कर समझाता हूँ। जैसे ही मैंने ब्लू विंडो एक्टिवेट किया, टच करने पर कोई सिलेक्शन नहीं हो रहा।
लेकिन अगर मैं ग्रीन विंडो करता हूँ तो टच करने पे आपको ये ऑब्जेक्ट मेरा सेलेक्ट हो जा रहा है। तो ब्लू विंडो का क्या पर्पस है, जैसे आप ब्लू विंडो को एक्टिवेट करोगे, उसको ड्रैग करके और बड़ा करोगे, तो जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट उस ब्लू विंडो के अंदर आ जाएगा तब वहाँ पर आपका जो भी ऑब्जेक्ट है वो सिलेक्ट होगा। मतलब यहाँ पर इसका ये निकलता है कि अगर आप ब्लू विंडो एक्टिवेट करोगे तो ऑब्जेक्ट जो है आपका ब्लू विंडो के अंदर आना चाहिए, तब जाके वो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट आपका सिलेक्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ग्रीन विंडो में क्या रहता है कि ग्रीन विंडो आप एक्टिवेट करोगे, टच करने पर भी आपका ऑब्जेक्ट जो है वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दो चीज़ है, जैसे मान लीजिए अगर अभी अंदर के जो ये रेक्टेंगल है इसके अंदर बहुत सारे सर्कल है, इसको मेरे को सेलेक्ट करना है, तो एक तरीका है कि मैं इसको सिंपली एक एक करके करूँ, लेकिन ये एक एक करके करना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अगर मैं ग्रीन विंडो एक्टिवेट करता हूँ तो ग्रीन विंडो जैसे ही मैं सेलेक्ट करता हूँ पूरा, तो ग्रीन विंडो के साथ मेरा जो बाजू का जो रेक्टेंगल का जो पार्ट है वो भी सिलेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है। लेकिन अगर मैं ब्लू विंडो एक्टिवेट करता हूँ, ब्लू विंडो एक्टिवेट करने के बाद मैं अगर सिर्फ जितना मेरा ऑब्जेक्ट सर्कल वाला है उस पार्ट को मैं इस ब्लू विंडो के अंदर लेता हूँ, तो यहाँ पर मेरा जो सेकंड, तो जैसे ही अगर मैं इसको ब्लू के अंदर लूँगा तो ऑटोमेटिकली जो मेरा जो अंदर के जो सर्कल्स है वही सिलेक्ट होंगे, अदरवाइज आपका जो बॉर्डर का एरिया है वो सिलेक्ट नहीं होगा। I think आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि ब्लू विंडो और ग्रीन विंडो आपको किस तरीके से यूज़ करना है, उसका क्या पर्पस है और किस तरीके से काम करता है। अब आते हैं इरेज टूल के ऊपर। इरेज टूल एकदम बेसिकली सिंपल, इसमें कोई डिफिकल्ट की बात नहीं। जैसे अगर मान लीजिए अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट डिलीट करना है, आप सिंपली उस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किए, डिलीट के बटन पर किए, डिलीट कर दिए। लेकिन अगर आपको कमांड के थ्रू करना है तो आपको यहाँ पर टाइप करना है कमांड इरेज टूल। तो इरेज टूल जैसे आप टाइप करोगे आपका जो कमांड है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको पूछ रहा है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। जैसे मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो अभी तक मेरा ऑब्जेक्ट डिलीट नहीं हुआ है। यहाँ पर अभी वहाँ पर दिखा रहा है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट वन फाउंड, मतलब उसको एक ऑब्जेक्ट जो आपने दिया है वो सिलेक्ट हो चुका है। अगर आपको कोई मल्टीपल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, आपने क्लिक किया, यहाँ पर भी क्लिक किया, इधर भी क्लिक किया, अभी आपका जो ऑब्जेक्ट है वो डिलीट नहीं हुआ है। आपको सिंपली इंटर प्रेस करना है। कोई भी कमांड एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर आपको इंटर प्रेस करना है, तब जाके आपका कमांड जो है वो एक्टिवेट होगा। ठीक है, जैसे अगर मैं यहाँ पर इरेज कमांड को एक्टिवेट करूँ और आपको समझ लीजिए अंदर के सारे पार्ट्स जो अंदर के जो छोटे जो सर्कल है उनको डिलीट करना है, तो सिंपली यहाँ पर मैंने लेफ्ट क्लिक करके ब्लू विंडो को एक्टिवेट किया और सारी चीज़ों को सेलेक्ट किया और यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपका जो सर्कल है वो ऑटोमेटिकली सब कुछ सेलेक्ट हो गया। आप इंटर पे क्लिक करोगे आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पर डिलीट हो गया। तो इसमें कोई बहुत महान काम नहीं है, सिंपल चीज़ है, एकदम ईजी है। हाँ, मैं आपको एक थोड़ा सा और चीज़ बताना भूल गया। जैसे अगर आप लेफ्ट वाले बटन पर क्लिक करके ड्रैग करते हो लेफ्ट टू राइट डायरेक्शन में तो आपको ब्लू विंडो देखने को मिलता है, और अगर राइट साइड पे क्लिक करके ड्रैग करोगे लेफ्ट डायरेक्शन में तो आपको ग्रीन कलर का विंडो देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपकी जो लेफ्ट वाली बटन है आप उसको अगर रख के ड्रैग करोगे तो भी आपको एक ब्लू कलर का विंडो देखने को मिलेगा, लेकिन इसका कोई शेप नहीं रहेगा, इसका कोई शेप नहीं है। ये मतलब बोलते हैं ना, आपको जो शेप में चाहिए आप वो शेप में इसको मूव करके सेलेक्ट कर सकते हो। तो इसका भी बहुत अच्छा एक फ़ायदा है, यूज़फुल फ़ायदा है। आपको आने वाली वीडियो में इसका मैं आपको बताना पर्पस क्या इसका फ़ायदा है, लेकिन अभी की तरफ आपको बता दूं कि अगर आप लेफ्ट वाली बटन को क्लिक करके ड्रैग करोगे तो भी आपको एक इसका मतलब कोई शेप ही नहीं, इरेगुलर शेप आपको देखने को मिलेगा। और सिमिलर चीज़ अगर आप क्या बोलते हैं राइट साइड पे ड्रैग क्लिक करके ड्रैग करोगे तो यहाँ आपको कुछ ऐसी सिमिलर चीज़ देखने को मिलेगी। मतलब इसका बेसिकली मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए अगर आपने कुछ बड़ी ड्राइंग्स क्रिएट की है जहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लाइन्स मतलब बहुत आप बारीकी से काम कर रहे हैं, तो आपको कुछ ऐसा चाहिए कि आपका जो जैसा अगर आप रेक्टेंगल ट्रायंगल एक्टिवेट करोगे तो आपको वहाँ पर एकदम प्रिसाइज काम नहीं मिलेगा। तो आप इसके थ्रू से बहुत ही ईजीली और प्रिसाइज काम कर सकते हो। बेसिकली इसका यहाँ पर ये यूज़ है। तो I think आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा कि आज हमने बात करी है कि सिलेक्शन किस तरीके से करना है और इरेज कमांड के बारे में पढ़े हैं। तो आने वाली वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यूनिट्स के ऊपर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हमने सीखा कि इरेज टूल का और किस तरीके से यूज़ करना है और सिलेक्शन किस तरीके से यूज़ करना है। अगर आपको इस वीडियो से अगर 1% भी हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। बाय।